यह पानी है पानी से हम हाथ थोड़ा सा धो लेते हैं अब पानी हमारे हाथ में लग गया इस पानी को हम हडाना जाते हैं तो हम क्या करेंगे पानी इस पानी को अंदर आ गया तो आप लोग जानते हैं कि पानी कैसी इस पानी humor मar में आ गया आ जाता है तोलिया पानी को सूख लेता है लाज़टें की बक्ति से तेल मिट्टी का उपड़ जाता है इसमें क्या होता है जो रेशो होते हैं जैसे कपड़े के अंदर ये लखडी के अंदर जो होते हैं रेशो होते हैं रेशों की बीच में पतली पतली नलिया होती है तेकि वो नलिया इस तरह की होती है कुछ जैसी शीशे की नल्य आप देखरें हैं थिक इसी तीरे की नल्य आ होती है इससे पानी ओपर की और चढ जाता है देखें मैं करके दिखाता हूं आपको जैसे हम यह रंगीन पानी इस लिए है ताकि आपको पानी चढ़ता हुआ आसानी से दिख जाए आप देखिए इसमें हम थोड़ा सा पानी डालते हैं और यह रही हमारी केशिका इस केशिका को हम पानी में डुबाते हैं तो देखने क्या होता है यह देखिए नली में पानी उपर के उचड़िया यह देखिए आपको ऐसे दिखाते हैं तो आसानी से दिखेगा यह देखिए नली में पानी उपर क्यों चड़ गया जितनी चौरी नली होगी उतनी पानी पानी कम उपर चड़ेगा क्योंकि पानी भारी होता है इसलिए उपर चड़ेगा जितनी पतली नली होगी उतनी पानी उपर क्यों चड़ जाए अब ये देखिए ये शीशे की दो छोटे टुकड़े हैं एक ही आकार के एक ये टुकड़ा है एक ये इन दोनों को हमने के बीच में एक पहली ये माचिस की तिली लगा दी देख रहे हैं माचिस की तिली लगी हुई है तो इसमें हमने रबड़ बैन से उसको बांग दिया अब इससे हुआ क्या कि जिस तरफ इनने ये माचिस की तिली लगाई है वहाँ पर या जो दूरी है वो सबसे ज़ादा यानि कि यहाँ पर केश का चौड़ी है लेकिन दूसरे तरफ जहाँ पर माचिस की तिली महीं है वहाँ पर जगे एकडम कम है यानि कि यहाँ पर पत्ली केशिका है अब जब भी उसको पानी में रखेंगे तो देखते ही क्या होता है यह देखिए जब हमने इसको पानी में रखा तो जिस तरफ तो जिस तरफ माचिस लगई थी, यानि कि केशका चोड़ी थी, वहाँ पानी सबसे कम चढ़ा। तेकि केश का पतली थी, वहाँ पानी सबसे ऊपर तक चढ़ता चला गया है। तेक्श कर देकि कि दिखा आप लोगों है । यानि कि जितना भारी पानी होगा या जितना पानी का भार जादा होगा उतने पानी कम चड़ेगा और यहां पर पानी एक दम कम पतला है तो एक दम उपर तक यह चड़े गया यहां पानी का फार सबसे कम है अब देखिए हम आपको एक दूसरा एक बहुत ही मज़िदार लिए उतको 20 से हालका साम तोड़ते हैं ये यूु देखिए धी sculpt ने इसको ऐसे बोतल के उपर रख दिया बोतल के मुपर तो उन्दे के बाद इसको हमने इसके मुपर रख दिया इस पे रख दिया हमने 25 पैसे का सिक्का अब सिर्फ एक बून पानी की सहायता से क्या कोई इस सिक्के को इस बोतल के मुझे गिरा सकता है देखने हो पाता है कि नहीं इस पे हमने एक ब्रूम पानी डाला बस यह देखिए देखा आप लोगों ने क्या हुआ सिर्फ एक ब्रूम पानी डाला गया जिससे यह थीली के दोनों सिरे आपस में फैलने ले यह हुआ कैसे अधी आपने कुछ परियोंग देखे हैं आईए उन परियोंगों फिर करके हम उसका बैग्डानिक कारण सोचें कि यह कैसे होता है अपने केस्नली लिया और केस्नली को डुगा दिया और इस केस्नली में आप देख रहे हैं कि पानी उपर चड़ गया तो इसका करण क्या है कि पानी और केस्नली इन दोनों के बीच एक बल लगता है आकरशन बल कहते हैं पानी केस्नली जो काच की बली होती है तो काच और पानी के बीच जो बल लगता है इसको हम असंजक बल कहते हैं तो इस असंजक बल और प्रिश्टनाव दोने बल के संजक पुलाओं से ये पानी उपर उठ जाता है और जितनी पतली केस्टली यानि जिसका ब्यास कम हो उसमें ज़ाधा चड़ेगा और जितनी मोटी केस्टली होगी उसमें ये जल कम चड़ेगा तो ये इसका काण के बल कहा है आसंजक बल और प्रिश्टनाव सर्फेस टेंसन और एड़ेसिफ फोर्स इसको इसके काण पानी इस केस्टली के अंदर ऊपर चड़ता है केपिलरी एक्षन का यानि केश्कत का दूसरा उदहान जो आपने देखा है जिसमें दो ग्लास की प्रेटों के बीच ये पानी उपर चड़ा है लिकिन आप देख रहे हैं कि इसमें यहां तो इसकी उचाई कम है और जैसे जैसे इधर बढ़ते जाते हैं उचाई बढ़ती जाती है और एक देखिये बक्रसा आपको दिखाई पर रहा है इसका क्या सिद्धान्त है? बहुत अच्छा सिद्धान्त है जिसको आप केसक तो कहें सकते हैं क्या है? कि अगर आप देखें तो इधर से इधर जाने पर ये जो दोलों प्लेटों के बीच अस्थान है कम होता जा रहा है तो जब दूरी आधिक है तो वही केसनली का सिधांत फिर यहां लग गया यहां ब्यास जञदा और यहां ब्यास कम मुटाई ज़्यादा मुटाई कम तो जब मुटाई ज़्यादा होगी तो कम दूरी तक केशकत होगा यानि कैपली रेक्षन के काला पानी कम दूँचाई तक चड़ेगा और जहां ब्यास कम हो गया यानि आस्थान कम है तो वहाँ पर केस कर दो पानी अधिक हो जाई तक चड़ेगा और इस तरीके से ये बक्र बन जाता है क्योंकि प्रिस्तनाव बल और असंजग बल असंजग बल क्या है कि इस जीसे और पानी के बीज एक आकर्शन बल लगता है इसी को हम असंजग बल कहते हैं हुआ संजब बल और पिर्शत आउबल के काना पानी उपर उगता है जैसे कि आप लोग देखते हैं कि तौलिये से जब गीला हाथ या सरीर पोछते हैं तो पानी तौलिय अजा जाता है तौलिया उसको सोक लेता तो उसमे नहीं महीं केसमेलिया होती है जिसकी साहता से पानी उसके अंदर चला जाता है लाल्टेम की जो बत्ती होती है आपने देखा कि उसके उपनी सिरे को अगर हम जलाते है तब जलता है लेकिन मिट्टी का तेल कहां से आता है नीचे से आता है नीचे से उपर अपने आप चलता है मासिस की तीली को तोड़ कर बोटल के सिरे पर रखा गया और उसके उपर सिक्का रखा गया और एक बून पानी से सिक्के को बोटल के अंधर गिरा दिया गया इसमें क्या विज्ञान लगता है हम आपको बता रहे हैं आप देखें कि ये मासिस की तीली है अब इसको हम ऐसे तोड़ते हैं और तोड़ कर ऐसे रहे दे अब इसके जोड़ पर पानी ड़ला जा रहा है अब आप देख रहे हैं तीली के मोर पर जहां से इसको तोड़ा गया है वहाँ पर हम पानी डालते हैं इस तीली में जो रेशी होते हैं वो उनके बीच महीं महीं केसनलिय बनी होती हैं बन जाती हैं और इन केसनलियों के साहिता से पानी तीली के अंदर चला जाता है इधर भी चला गया इधर भी चला गया अब पानी के कारण ये केसनली एक तरिके से फूल जाती है तो प्रिस्तनाव बल लगा और प्रिस्तनाव बल के प्रतक्रिया बल के कारण जब पानी के तीली के अंदर घुशता है तो क्या होता है कि दोनों के अंदर आपस में बल लगते हैं अगर्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्ण